एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो बिहार पुलिस का परीक्षा है उसका डेट घोषित कर दिया गया है। आपको 12 जनवरी और 20 जनवरी को दो चरण में बिहार पुलिस का एग्जाम होगा, ठीक है। जो जो 12 जनवरी को होगा उसमें आपको दो पाली में होगा, ठीक है, परीक्षा होगा। और एक है जो 20 जनवरी को होगा, उसमें भी दो पाली में परीक्षा आपको लिया जाएगा। तो समय बहुत कम है, तो आज की वीडियो में मैं कुछ इंपॉर्टेंट जो करंट अफेयर्स है उसको देखेंगे, जो कि बिहार पुलिस के pt exam के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। अब फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए सभी प्रश्न जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स है, इसे आप रट लें, ठीक है। इससे हो सकता है एक दो प्रश्न आपको मिल जाए। तो चलिए पहला प्रश्न इस वीडियो का क्या है, देखिए कि किस राज्य की सरकार ने हाल ही में स्कूलों स्कूली छात्रों के लिए मधु ऐप लॉन्च किया है। कौन सा ऐप? मधु ऐप लॉन्च किया है। तो कहाँ, देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा उड़ीसा। कि किस राज्य की सरकार ने हाल ही में स्कूली छात्रों के लिए मधु ऐप लॉन्च किया है, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ओडिशा, ठीक है। यहाँ देखिए डिटेल में कि हाल ही में ओडिशा राज्य सरकार ने एक ऐप लॉन्च किया है जिसका उद्देश्य राज्यों में स्कूली छात्रों को वीडियो और ट्यूटोरियल के माध्यम से उनके पाठ सिखाने में मदद करेगा। तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न था, मधु ऐप कहाँ लॉन्च किया गया है, तो उड़ीसा में। चलिए प्रश्न नंबर दो को देखते हैं। प्रश्न नंबर दो आपका है कि भारतीय नौसेना दिवस, इंडियन नेवी डे, हर वर्ष मनाया जाता है। देखिए हाल ही में मनाया गया था, दिसंबर महीना में मनाया जाता है, तो याद रखें चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। इस दिन भारतीय नौसेना के वीरों को याद किया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। आपका प्रश्न नंबर तीन है कि हाल ही में कौन मोबाइल ट्रैकिंग कैमरा, क्या मोबाइल ट्रैकिंग ट्रैकिंग कैमरा लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? हाल ही में कौन मोबाइल ट्रैकिंग कैमरा लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर डिटेल में, ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने मोबाइल फ़ोन के कारण होने वाले सड़क हादसों को रोकने के लिए यह कदम उठाया गया है। तो हो जाएगा आपका मोबाइल ट्रैकिंग कैमरा लगाने वाला दुनिया का पहला देश ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर चार को देखते हैं। प्रश्न नंबर चार आपका है कि अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। तो देखिए दिसंबर माह हाल ही में भी मनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय दिव-, दिव्यांगजन दिवस हर वर्ष मनाया जाता है कब? तो तीन दिसंबर को, ठीक है। तो इसे भी याद रखिए, हो सकता है ये भी पूछा जाए। प्रश्न नंबर यहाँ पर देखिए डिटेल में लिखा हुआ है कि तीन दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस मनाया गया। यह दिवस प्रतिवर्ष तीन दिसंबर को मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं।
कि हाल ही में कौन हज प्रक्रिया को पूरी तरह डिजिटल बनाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हाल ही में कौन है जो हज प्रक्रिया को पूरी तरह डिजिटल बनाने वाले दुनिया का पहला देश बन गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत। कहता है भारत हज प्रक्रिया को पूरी तरह डिजिटल बनाने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। चलिए प्रश्न नंबर छः को देखते हैं। प्रश्न नंबर छः आपका है कि हाल ही में किस वर्ष 2019 का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हाल ही में किसको 2019 का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, देखिए आंसर ऑप्शन नंबर सी कि क्या है, अकीतम अच्युतन नंबुद्री। ठीक है, नाम थोड़ा टेढ़ा है, अकीतम अच्युतन नम नंबुद्री इनको दिया गया है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इस वर्ष यह पुरस्कार मलयालम कवि है, जो मलयालम के कवि है, इनका नाम है अकीतम अच्युतन नम नंबूदरी को दिया गया है। ठीक है, वर्ष 2019 का ज्ञान पुरस्कार। देखिए यही है इनका, ये तस्वीर है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर सात को देखिए। प्रश्न नंबर सात आपका है कि हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार कौन सा देश वर्ष 2020 में होने वाले नौसैनिक अभ्यास मिलन की मेजबानी करेगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका कि हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार कौन सा देश है जो वर्ष 2020 में होने वाले एक नौसैनिक अभ्यास है जिसका नाम है मिलन, इसकी मेजबानी करेगा? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारत करेगा। देखिए यहाँ पर डिटेल में लिखा हुआ है कि इस अभ्यास में दक्षिण एशिया, दक्षिणी पूर्व एशिया, अफ्रीका और यूरोप के ऐसे इकतालीस देशों को आमंत्रित किया गया है जिनके साथ भारत के सैन्य संबंध है। तो याद रखिएगा कि जो मिलन की मिलन अभ्यास होने वाला है नौ, ठीक है, नौसैनिक अभ्यास जो मिलन होने वाला है, इसका मेजबानी कौन करेगा 2020 में? तो भारत करेगा। प्रश्न नंबर आठ को देखते हैं। प्रश्न नंबर आठ है कि हाल ही में मुंबई नागपुर एक्सप्रेस का नाम बदलकर किस व्यक्ति के नाम पर कर दिया? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हाल ही में मुंबई नागपुर एक्सप्रेस का नाम बदलकर किस व्यक्ति के नाम पर कर दिया गया है? तो बाला साहेब ठाकरे के नाम पर, बाल ठाकरे के, इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मुंबई नागपुर एक्सप्रेस अब शिवसेना के संस्थापक बाल ठाकरे, बाला साहेब ठाकरे के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, मुंबई नागपुर एक्सप्रेस है वो अब है जो बाला साहेब ठाकरे एक्सप्रेस के नाम से जाना जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर नौ को देखते हैं। प्रश्न नंबर नौ आपका है कि किस देश ने हाल ही में गांधी नागरिकता सुरक्षा पुरस्कार आरंभ करने की घोषणा किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस तरह का प्रश्न एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। किस देश ने हाल ही में गांधी नागरिकता शिक्षा पुरस्कार आरंभ करने की घोषणा की है? इसका आंसर आपका हो जाएगा पुर्तगाल ने किया है। देखिए पुर्तगाल के प्रधानमंत्री गांधी नागरिकता शिक्षा पुरस्कार आरंभ करने की घोषणा की है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर दस को देखते हैं।
कि हाल ही में जारी फोर्ब्स इंडिया, ठीक है, फोर्ब्स इंडिया 2019 की सूची में कमाई के मामले में किसे शीर्ष स्थान मिला है? ठीक है, तो किसे मिला है क्रिकेटर में? तो विराट कोहली के मिला है। ठीक है, जो हाल ही में जारी एक फोर्ब्स इंडिया 2019 की सूची तैयार की गई है उसमें कमाई के मामले में शीर्ष स्थान, सबसे ऊंचे स्थान पर कौन है? तो विराट कोहली, जो वर्तमान भारत क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है फोर्ब्स इंडिया की वर्ष 2019 की सेलिब्रिटी 100 की सालाना सूची में टॉप पोजीशन पर क्रिकेटर विराट कोहली को मिली है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार कितने लेखकों को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 मिलेगा? ठीक है, यानी 2019 का साहित्य अकादमी पुरस्कार कितने लेखकों का मिलेगा? तो 23 लेखकों को मिलेगा। याद रखिएगा कितने लेखकों को? 23 लेखकों को। देखिए यहाँ पर नोट्स में लिखा हुआ है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 की घोषणा हो चुकी है। 23 लेखकों को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 के लिए चुना गया है। साहित्य अकादमी के अनुसार इन सभी विजेताओं को 24 फरवरी 2020 को दिल्ली में ताम्रपत्र और 1 लाख रुपए का नगद पुरस्कार के साथ सम्मानित किया जाएगा। तो याद रखिएगा कि 2019 के साहित्य अकादमी पुरस्कार जो कितने लेखकों को मिलेगा? तो 23 लेखकों को मिलेगा। प्रश्न नंबर 12 को देखते हैं। 12 क्या है कि हाल ही में किसे भारत के अगले थल सेना प्रमुख के रूप में चुना गया है? ठीक है, तो किसे चुना गया है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा थल सेना प्रमुख का सही आंसर हो जाएगा आपका सी, मनोज मुकुंद नरवाने। देखिए लेफ्टिनेंट जनरल मनोज मुकुंद नरवाने भारतीय सेना के अगले प्रमुख बनने जा रहे हैं। याद रखिएगा करंट अफेयर्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि थल सेना के प्रमुख कौन बनेंगे? तो मनोज मुकुंद नरवाने। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है 13 नंबर प्रश्न है कि हाल ही में जारी मानव विकास सूचकांक 2019 में भारत को कौन सा स्थान मिला? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे जरूर याद रखिए, हो सकता है एग्जाम में आपको पक्का पूछा जाएगा ये प्रश्न कि हाल ही में जारी मानव विकास सूचकांक 2019 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो कितना मिला है? एक सौ उनतीसवां स्थान मिला है। चलिए यहाँ देखते हैं डिटेल में कि भारत ने एक पायदान का सुधार करते हुए एक सौ उनतीसवें स्थान हासिल किया। इसके पहले कितना था? एक सौ अट्ठाईसवां था। तो अभी है भारत ने एक पायदान को सुधार करते हुए एक सौ उनतीसवें स्थान हासिल किया है। ठीक है, यूएनडीपी भारत में स्थानीय प्रतिनिधि सोको, सोको नोड द्वारा जारी बयानों में कहा गया है कि भारत 2005-6 से 2015-16 के बीच सत्ताईस पॉइंट वन करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाला गया है, जिस, जिसके चलते यह रैंकिंग प्राप्त हुई। तो कहने का मतलब है अभी है जो कितना है कि हाल ही में जारी मानव विकास सूचकांक 2019 में भारत का कौन सा स्थान है? तो एक सौ उनतीसवां है। ठीक है, इसके पहले कौन था? सॉरी, एक सौ तीसवां था, अभी क्या है? एक सौ उनतीसवां है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि डब्ल्यू ए डी यानी वाडा ने हाल ही में किस देश पर 4 साल का प्रतिबंध लगाया है? ठीक है, तो किस देश पर प्रतिबंध लगाया है? कि डब्ल्यू ए वाडा ने हाल ही में किस देश पर चार साल का प्रतिबंध लगाया है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो रूस पर प्रतिबंध लगाया है। देखिए वाडा क्या है, वाडा का होता है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। याद रखिएगा वाडा का फुल फॉर्म क्या होता है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने रूस पर चार साल का बैन लगाया है, बैन लगाया है। इसका मतलब यह है कि अब रूस अगले चार साल तक किसी प्रकार के मुख्य खेल आयोजनों में हिस्सा नहीं ले पाएगा। रूस पर इस बैन का सबसे बड़ा असर यह पड़ेगा कि वह टोक्यो में हो होने जा रहे आगामी ओलंपिक खेल 2020 में कि कतर में होने वाला फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 में से बाहर हो गया है। वाडा के इस कड़े निर्णय के बाद रूस अगले चार साल तक खेलों के किसी भी तरह के मुख्य आयोजन में हिस्सा नहीं लेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखेगा कि वाडा ने हाल ही में किस देश पर चार साल का प्रतिबंध लगाया है? तो रूस पर प्रतिबंध लगाया है। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न देखते हैं, जो इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि आपको देखिए याद रखिएगा जरूर ये कि हाल ही में किसने मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब जीता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब किसने जीता है? तो जोजीबिनी टुंजी ने जीता है। ठीक है, देखिए दक्षिण अफ्रीका की जोजीबिनी टुंजी ने साल उन्नीस दो हज़ार उन्नीस का मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी तरह से मैं करंट अफेयर्स का और बिहार से संबंधित जीके जीएस जो भी है इसी तरह का वीडियो मैं अपलोड करता रहूँगा एग्जाम तक। हमारे चैनल पे बने रहें। ठीक है, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।